नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष शर्मा चंडीगढ़ से लाल किताब के ज्ञान में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे कि हमारे जीवन में कुछ ऐसे लक्षण हमारे साथ होते हैं, यानी कि कुछ घटनाएं होती हैं जिनका किन्हीं आगे की घटनाओं से कुछ ना कुछ लेना देना होता है। यानी कि हमारे साथ कोई भी एक वाकया हुआ, यानी कि वो वाकया होने का कोई मकसद होता है, वो वाकया आपके जीवन में क्यों घटा, उसके साथ कुछ ना कुछ और चीज़ें जुड़ी होती हैं, यानी कि कुछ लक्षण या फिर कुछ अनहोनी बातें, कुछ बातें ऐसी आपके साथ होती हैं, कुछ आपको ऐसी चीज़ें दिखती हैं, आपके साथ कोई आ, मिलता है, तब आपके जीवन में कुछ उससे जुड़ी बुरी चीज़ें होनी शुरू हो जाती हैं। तो वही लक्षण डिस्कस करूंगा कि आपको पूरे लक्षणों के साथ समझाऊं। कई बार आपने देखा होगा कि आपके जूते या चप्पल जो आप पैरों में पहनते हैं वो अकारण और असमय टूट जाते हैं, और ऐसे टूटते हैं कि जिसका कोई अंदाज़ा ही नहीं था। आप कोई अच्छे काम से जा रहे हैं और रास्ते में आपका जूता टूट गया या फिर आपका सैंडल टूट गया, तो उस समय ये निशानी कुछ ना कुछ मंदे समय को लेकर आपके जीवन में आती है। तो ये मंदी निशानी खासकर उन लोगों के लिए जिनकी कुंडली में खाना नंबर छः का, अगर मान लीजिए खाना नंबर छः में किसी के शनि है, तो ऐसे केस में उस व्यक्ति के लिए उसका जूता चप्पल टूटना एक मंदे वक्त की निशानी होगी, यानी कि आने वाले समय में ये निशानी उसके लिए या तो शारीरिक कष्ट लेकर आएगी या फिर किसी तरह की ऐसी प्रॉब्लम्स लेकर आएगी जिसे हम कहते हैं बेमतलब में इंसान उलझनों में फंस जाना, यानी कि तीर चलाया किसी ने और वो उड़ता उड़ता आपके आ लगा। यानी कि खाना नंबर छः का अगर किसी के शनि है और उसका जूता चप्पल टूटता है तो उस समय उसे थोड़ी सावधानी बरतनी है। उपाय के तौर पे शनि खाना नंबर छः के नॉर्मली मैं अपनी वीडियोस में उपाय बता चुका हूँ, पर यहाँ पर आपको उस समय कुछ सावधानी बरत लेनी है, यानी कि आप कहीं जा रहे हैं तो सावधानी से जाएं, अगर ड्राइव कर रहे हैं तो सावधानी से करें कि आपके साथ कोई चोट ना लगे, आपके साथ कोई ऐसा समय ना आ जाए कि आप हॉस्पिटल में भर्ती होने लायक हो जाओ, या फिर किसी के साथ आपकी टक्कर हो गई तो आपके साथ वो मुसीबत गले पड़ गई, आपको देना पड़ गया हर जाना। तो उस समय आपको थोड़ा सा सावधान हो जाना है और उन जूते और चप्पलों को आप किसी को दान कर दें सही कराकर। अब कई बार आपने देखा होगा कि कई लोग कुत्ता पालते हैं, जानवर पालते हैं, क्योंकि उसके साथ बहुत प्यार होता है जानवर के साथ। पर कई बार आपका कुत्ता एक समय ऐसा आता है कि शाम को गया और सारी रात वापस ही नहीं आया। उस समय मन की चिंताएं बढ़ जाती हैं कि हमारा पालतू जानवर जो परिवार का एक सदस्य था वो कहाँ चला गया। उसको ढूंढने के लिए आप जगह-जगह ढूंढते हैं, पर इतना ज़रूर ध्यान रखिए कि आपका कुत्ता अगर खो गया है, अगर मैं निशानी के तौर पे बताऊं तो अगर खाना नंबर छः में किसी के भी राहु है, तो उस समय में खाना नंबर छः का खोया हुआ अगर किसी व्यक्ति का कुत्ता है, जो कुत्ता खो जाता है, तो ये मंदे वक्त की निशानी जाहिर करता है कि ऐसे परिवार के ऊपर कुछ ना कुछ हड्डी संबंधी दिक्कतें आने वाली हैं या फिर संतान संबंधी कुछ ना कुछ कष्ट आने वाले हैं। कई बार आपने देखा होगा कि कई लोगों की छत पर कुत्ते या फिर बिल्ली आके रात के समय रोते हैं, बिल्लियां वगैरह लड़ती हैं तो आपस में रोती हैं या फिर ऐसी आवाज़ें निकालती हैं कि आपका रात का सोना हराम हो जाता है। उस समय आप ये समझ लीजिए कि खाना नंबर 12 में आपके कुछ ना कुछ हलचल हो रही है, क्योंकि छत जो होती है खाना नंबर 12 को दर्शाती है। खाना नंबर 12 जैसा कि हम जानते हैं कुंडली का ये खाना होता है, इसको खाना नंबर 12 बोला जाता है। और अगर कुंडली में यहाँ पर आपकी कुंडली में बुध या फिर राहु हैं और छत पर इस तरह से कोई आपके गतिविधियाँ होती हैं तो समझ लीजिए आपकी सुबह जो है वो बड़ी मुश्किलों वाली है। कुछ ना कुछ झंझट, आपके परिवार में क्लेश या फिर बेमतलब के लड़ाई झगड़े आपके साथ हो सकते हैं। तो ऐसे केस में आपको सुबह जब निकलना है तो एक घूंट पानी और कुछ मीठा खा के निकलिए। जब कभी भी आपके घर का सोना खोए, यानी कि जो गोल्ड के कुछ आइटम्स हैं वो खो जाए या गुम जाए, तो आप समझ लीजिए कुछ ना कुछ मंदा समय आने वाला है, क्योंकि बृहस्पति से संबंधित रखता है सोना और बृहस्पति उस समय आपकी कुंडली में कहीं पर भी मंदे हालातों का होगा तो सोना गुमना या फिर चोरी होना, कई लोगों के साथ आपने देखा होगा स्नैचिंग हो जाती है। ये स्नैचिंग होना ये किसी ना किसी तरह की हरकतें आपके जीवन में करवाता है और ये बुरी हरकतों के एक लक्षण होते हैं। ऐसे केस में आपके परिवार में खून के संबंधी रिश्तेदारों में कहीं ना कहीं गृह क्लेश हो सकता है, आपके ज़मीन जायदाद संबंधी कोई प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है, आपके आपस के जो लोग हैं उनके साथ कहीं ना कहीं वैर विरोध हो सकता है और कोई बड़ी बीमारी जो कि पेट से संबंधित हो वो परिवार में आ सकती है। इसके बचाव के लिए आपको चने की दाल धर्म स्थान में जरूर दान करनी है। अगर कहीं पर भी बृहस्पति मंदा हो रहा हो तो खाना नंबर दो से संबंध करके हम बृहस्पति की कारक चीज़ें जो कि चना दाल या फिर हल्दी या केसर हम धर्म स्थान में पहुंचा के बृहस्पति को शुभ करेंगे। जब आपकी कुंडली में कहीं पर भी राहु मंदा हो, अगर मान लीजिए ये आपकी कुंडली है और राहु अमूमन एक, पाँच, सात, आठ या बारह खानों में मंदा माना जाता है और ऐसे केस में आप कहीं पर जा रहे हैं और आपको किसी ने टोक दिया तो समझ लीजिए आपका काम बनते बनते बिगड़ेगा। तो ये ध्यान रखना है कि आपको कोई भी किसी तरह की रोका टोकी ना हो। अगर मान लीजिए किसी ने टोक भी दिया, किसी ने आपको जाते हुए काम में छेड़ दिया, तो अब उसका उपाय क्या करना है? उपाय सिंपल है, आपको एक घूंट पानी का भर लेना है, चाहे एक घूंट भरें चाहे एक गिलास पानी का पिएं, पर पानी ज़रूर पीना है, क्योंकि वहाँ पर चंद्र की शक्ति मिलेगी। चंद्र से राहु कंट्रोल होगा, जो उसके मंदे प्रभाव आपके ऊपर आने वाले थे उनसे बचाव हो जाएगा। और ये पानी पीना, पानी का उपाय कोई छोटा मोटा उपाय नहीं है, ये बहुत बड़ा उपाय है। पहले ज़माने में भी लोग पानी पिया करते थे, पानी पी के ही घर से निकला करते थे, ऊपर वाले का नाम लेके पानी पी के कुछ मीठा खा के निकला करते थे। ये उपाय एक उपाय के तौर पे भी काम करता है और हमारे रिवाज के तौर पे और चलन के तौर पर भी चला आ रहा है कि पानी का हर जगह हमने सपोर्ट लेना होता है, जो कि चंद्रमा है। तो दोस्तों, आपको ऐसी जानकारियाँ और मैं आने वाली वीडियो पोस्ट में दूंगा, तब तक के लिए बने रहिए। नमस्कार।